आज है 8 नवंबर 2023, दिन बुधवार। Welcome back to clean news UP. चलिए देखते हैं uttar pradesh की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे फेसबुक पेज को भी फॉलो करें। फेसबुक पेज का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। प्रदेश में दिव्यांगों की बढ़ेगी पेंशन, 11 लाख लोगों को होगा फायदा। UP में शीघ्र ही दिव्यांगों की पेंशन 1000 से बढ़कर 1500 रुपए हो जाएगी। इसके लिए दिव्यांगजन विभाग प्रस्ताव तैयार कर रहा है। इसका फायदा प्रदेश के 11 लाख से ज्यादा दिव्यांगजनों को मिलेगा। प्रदेश के पिछड़ा वर्ग और दिव्यांगजन कल्याण मंत्री नरेंद्र कश्यप ने बताया कि पेंशन बढ़ाने पर विचार किया जा रहा है। UP के इन जिलों में विकास कार्यों को रफ्तार देगी योगी सरकार। एक सौ तिरपन दशमलव एक सात करोड़ की पहली किस्त जारी। योगी सरकार ने अब पंडित दीनदयाल उपाध्याय योजना के अंतर्गत प्रदेश के 29 से ज्यादा जिलों में चिन्हित 407 विकास कार्यों को पूरा करने जा रही है। इसी क्रम में कुल एक सौ अट्ठानवे दशमलव नौ तीन करोड़ रुपए में से एक सौ तिरपन दशमलव एक सात करोड़ रुपए की पहली किश्त की वित्तीय स्वीकृति दे दी गई। इसके साथ ही सड़कों के कायाकल्प को लेकर लगातार प्रयास कर रही है। प्रदेश के स्टेट व नेशनल हाईवे पर मरम्मत और दुरुस्तीकरण के कार्यों के साथ ही प्रदेश के विभिन्न शहरों को जोड़ने वाले संपर्क मार्गों पर भी मरम्मत का कार्य जारी है। अब प्रयागराज तक चलेगी गोरखपुर से लखनऊ वाली Vande Bharat Express. गोरखपुर से प्रयागराज तक वंदे भारत चलाने का रास्ता साफ हो गया। गोरखपुर लखनऊ वंदे भारत को प्रयागराज तक बढ़ाने के लिए तैयारियां पूरी हो गईं। 9 नवंबर को हरी झंडी दिखाई जा सकती है। सूत्रों के अनुसार वंदे भारत के प्रयागराज विस्तार का शुभारंभ दिल्ली से रेल मंत्री कर सकते हैं। वंदे भारत लखनऊ से प्रयागराज के बीच रायबरेली और फाफामऊ के रास्ते चलाई जाएगी। गोवंश संवर्धन के लिए Brazil करेगा UP की मदद, सीएम योगी की मौजूदगी में हुआ एमओयू। प्रदेश के डेयरी सेक्टर को बड़ा औद्योगिक स्वरूप देने के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के प्रयासों को सोमवार को बड़ी सफलता मिली। Brazil की दो बड़ी कंपनीज ने प्रदेश की आनंदा डेयरी के साथ मिलकर पोषण युक्त पशु चारा निर्माण और गौवंश नस्ल सुधार के लिए एक साथ मिलकर काम करने का निर्णय लिया। बीते दिसंबर 2022 में global investor summit road show के दौरान Brazil गई टीम UP के साथ हुई बातचीत के बाद अब इसे क्रियान्वित किया जा रहा है। Dhanteras से Diwali तक UP के लोगों को मिलेगी ये सुविधा, सीएम योगी ने दिया निर्देश। योगी सरकार Dhanteras से Diwali तक के लिए UP के लोगों के लिए एक सुविधा देने जा रही है। इसके लिए सीएम योगी ने अफसरों को भी निर्देश जारी कर दिए हैं। दरअसल बिजली उपभोक्ताओं को Dhanteras से लेकर दीपावली तक 24 घंटे बिजली मिलेगी। पावर कॉरपोरेशन ने इसके लिए कंट्रोल रूम स्थापित किए। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने प्रदेशवासियों को निर्बाध बिजली देने के लिए अधिकारियों को 24 घंटे मॉनिटरिंग करने के निर्देश दिए।
Diwali से पहले UP के बिजली बकायेदारों को बड़ा तोहफा, योगी सरकार लाई ओटीएस योजना। uttar pradesh की सरकार बिजली उपभोक्ताओं को बड़ी राहत देने के मूड में है। प्रदेश के बिजली उपभोक्ताओं के लिए ऊर्जा विभाग ने एक मुश्त समाधान योजना लागू की। इसके तहत घरेलू उपभोक्ताओं को 15 दिसंबर तक बकाया राशि जमा करने पर ब्याज में शत प्रतिशत की छूट दी जाएगी। एक मुश्त समाधान योजना का सबसे बड़ा फायदा केस्को के उन उपभोक्ताओं को होगा जिनका काफी पुराना बकाया सरचार्ज समेत कई गुना ज्यादा हो गया है। गाय गणना करेगी योगी सरकार, तीन कैटेगरी में होगी गिनती, ये है असली मकसद। योगी आदित्यनाथ सरकार UP में गायों की गणना कराने जा रही है। ये गणना तीन कैटेगरी में होगी। पशुपालकों के पास बेसहारा पशुओं, काना, उपवन और सड़कों पर ये छोड़ गए पशुओं की गिनती की जाएगी। ये गिनती UP में गौवंश को बढ़ावा देने और उनकी रक्षा करने के मकसद से की जा रही है। गाय गणना के लिए आदेश जारी किए जा चुके हैं। एएनआई की एक रिपोर्ट के मुताबिक जल्द ही प्रदेश में गाय गणना का काम शुरू हो जाएगा। देव दीपावली पर पांच लाख पर्यटकों के आने की उम्मीद, अभेद्य किला होगा वाराणसी, सीएम योगी ने की सुरक्षा की समीक्षा। नित्य महोत्सव वाले uttar pradesh में आगामी दिनों में कई बड़े धार्मिक सांस्कृतिक आयोजन होने हैं। अयोध्या के दीपोत्सव के बाद काशी की देव दीपावली में भी लाखों की संख्या में पर्यटकों के आने की उम्मीद है। ऐसे में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने देव दीपावली पर वाराणसी कमिश्नरेट पुलिस की सुरक्षा संबंधी तैयारियों की समीक्षा की। अधिकारियों ने मुख्यमंत्री को बताया कि इस बार देव दीपावली पर पांच लाख से ज्यादा पर्यटकों के आने का अनुमान है। पुरानी पेंशन के लिए बुलंद की आवाज, कर्मचारी बोले मांग पूरी नहीं हुई तो लखनऊ में करेंगे प्रदर्शन। बरेली में विभिन्न कर्मचारी संगठनों के संयुक्त संघर्ष संचालन समिति की ओर से सिंचाई विभाग के परिसर में मंगलवार को कर्मचारियों ने एक बार फिर से पुरानी पेंशन स्कीम के लिए आवाज बुलंद की। कर्मचारियों ने नारे लगाते हुए कहा कि पुरानी पेंशन उनका हक है, बुढ़ापे का सहारा है। संघर्ष समिति के जिला अध्यक्ष आशीष कुमार गंगवार ने बताया कि अगर पुरानी पेंशन स्कीम के बारे में सरकार ध्यान नहीं देती तो जनवरी 2024 में uttar pradesh के तमाम कर्मचारी और शिक्षक लखनऊ में विधानसभा भवन के बाहर जुटेंगे और प्रदर्शन करेंगे। अलीगढ़ का जल्द बदलेगा नाम, कानपुर में एयरफोर्स अधिकारी पर पालतू कुत्ते का हमला। अलीगढ़ जिले का नाम जल्द बदल सकता है, ऐसा हुआ तो इसे अलीगढ़ के बजाय हरिगढ़ के नाम से जाना जाएगा। नाम बदले जाने को लेकर चर्चा लंबे समय से थी। अब अलीगढ़ नगर निगम ने प्रस्ताव पास कर दिया। प्रस्ताव को शासन के पास भेजा जा रहा है। मेयर प्रशासन सिंघल ने उम्मीद जताई कि जल्द ही इस प्रस्ताव को मंजूरी मिल सकती है। उधर कानपुर में एयरफोर्स स्टेशन के अंदर विंग कमांडर पर उनके पड़ोसी के पालतू कुत्ते ने हमला बोल दिया। योगी सरकार UP के तेरह जिलों में मनाएगी जल Diwali. योगी सरकार प्रदेश के तेरह जिलों आगरा, बांदा, चित्रकूट, फिरोजाबाद, झांसी, कानपुर, लखनऊ, नगर, महोबा, मथुरा, मिर्जापुर, प्रयागराज, उन्नाव, वाराणसी में मंगलवार से 9 नवंबर तक जल Diwali मना रहे हैं। नगर विकास अभिकरण निदेशक डॉक्टर अनिल कुमार ने ये जानकारी दी। उन्होंने बताया कि पानी के लिए महिलाएं, महिलाओं के लिए पानी के इस आयोजन में स्वयं सहायता समूहों की महिला सदस्यों को वाटर ट्रीटमेंट प्लांट का भ्रमण कराकर वहां होने वाले पानी के ट्रीटमेंट के बारे में जानकारी दिलाई जाएगी।
UP के चार सौ बयासी स्कूल नहीं खोज पाए कक्षा एक में एडमिशन के लिए छात्र। उत्तर प्रदेश में प्रवेश को लेकर लगातार अभियान चलने के बाद भी प्रदेश के चार सौ बयासी स्कूल्स में कक्षा एक में एक भी नया एडमिशन नहीं हुआ। स्कूल शिक्षा महानिदेशक ने ऐसे स्कूल्स की सूची जारी करते हुए तत्काल प्रवेश सुनिश्चित करने का निर्देश दिया। ऐसे में सबसे अधिक 40 स्कूल बरेली के हैं, 35 स्कूल्स के साथ आजमगढ़ दूसरे नंबर पर है। UP में पहली बार army day parade, river front व जनेश्वर मिश्र पार्क में बजेगा आर्मी बैंड। उत्तर प्रदेश के मुख्य सचिव दुर्गा शंकर मिश्र ने कहा कि लखनऊ में पहली बार तेरह से पंद्रह जनवरी तक आर्मी डे परेड का आयोजन होगा। इसके लिए लखनऊ खासतौर पर कैंट क्षेत्र में इस तरह की तैयारियां की जाएंगी ताकि लखनऊ आने वालों को सकारात्मक बदलाव का एहसास होगा। मुख्य सचिव ने संबंधित सभी अधिकारियों को आर्मी डे परेड की सभी तैयारियों को सेना विभाग के अधिकारियों के साथ समन्वय स्थापित कर समय से पूरा कराने के निर्देश दिए हैं। बीजेपी का मिशन 2024 प्लान, दिसंबर में होगी पिछड़ी जातियों के सम्मेलन, जनवरी में महाकुंभ। दिल्ली की बैठक में पिछड़ों को साधने पर बनी रणनीति को अब भाजपा ने प्रदेश में जमीन पर उतारने की तैयारी शुरू कर दी। पार्टी पिछड़ों को साधने के लिए जहां दिसंबर में सभी पिछड़ी जातियों के जातिवार सम्मेलन करेगी, वहीं जनवरी में प्रयागराज में ओबीसी महाकुंभ आयोजित करने की योजना है। इसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शामिल हो सकते हैं। भाजपा के राज्य मुख्यालय पर आयोजित ओबीसी मोर्चा के प्रदेश पदाधिकारियों की बैठक में इस मुहिम को लेकर विस्तार से चर्चा की गई। नौ नवंबर को अयोध्या में अंतर्राष्ट्रीय कथा धाम में होगी योगी कैबिनेट की बैठक, कई प्रस्तावों को मिलेगी मंजूरी। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में प्रदेश सरकार की कैबिनेट बैठक 9 नवंबर को अयोध्या स्थित अंतर्राष्ट्रीय कथा धाम में होगी। बैठक में उत्तर प्रदेश अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के गठन सहित अन्य प्रस्तावों को मंजूरी मिलेगी। मुख्यमंत्री योगी की पहल पर अयोध्या में 11 अक्टूबर को होने वाले दीपोत्सव से पहले रामनगरी में कैबिनेट बैठक का आयोजन किया जा रहा है। 22 जनवरी को राम मंदिर में होने वाले रामलला के प्राण प्रतिष्ठा समारोह से पहले अयोध्या में कैबिनेट बैठक को महत्वपूर्ण माना जा रहा है। गौतम बुद्ध नगर के स्कूल क्लोज, फिर भी पढ़ाई, अगले तीन दिन ऑनलाइन मोड। गौतम बुद्ध नगर में बढ़ते प्रदूषण को देखते हुए दसवीं तक के स्कूल्स को बंद करने का आदेश जिला प्रशासन ने जारी कर दिया। आपको बता दें कि नोएडा और ग्रेटर नोएडा में इन दिनों प्रदूषण का स्तर गंभीर श्रेणी में है। ऐसे में पेरेंट्स अपने बच्चों को स्कूल भेजने से कतरा रहे हैं। दिल्ली में पहले ही स्कूल्स को बढ़ते प्रदूषण को देखते हुए बंद कर दिया गया, लेकिन बच्चे अब घर से ऑनलाइन क्लास के माध्यम से पढ़ाई करेंगे। आनंद नगर घुघली रेल लाइन के लिए भूमि अधिग्रहण में तेजी लाने के निर्देश। केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री पंकज चौधरी ने पूर्वोत्तर रेलवे की जीएम सौम्या माथुर और अन्य वरिष्ठ रेल अधिकारियों के साथ आनंद नगर घुघली वाया महाराजगंज नई रेल लाइन परियोजना की प्रगति की समीक्षा की। मंत्री ने इस नई रेल लाइन निर्माण के लिए भूमि अधिग्रहण कार्य में तेजी लाने का निर्देश दिया। रेलवे गेस्ट हाउस में आयोजित समीक्षा बैठक में जीएम ने मंत्री को बताया कि बावन दशमलव सात शून्य किलोमीटर लंबी इस नई लाइन निर्माण परियोजना को नौ सौ अट्ठावन दशमलव दो सात करोड़ रुपए की स्वीकृति प्रदान की गई।
महाठग के पकड़े जाने के बाद रेलवे की क्षेत्रीय परामर्शदात्री समितियां भंग, रेलवे बोर्ड कराएगा सत्यापन। उत्तर रेलवे का जोनल सदस्य बनकर ठगी के मामले में अनूप चौधरी की गिरफ्तारी के बाद उत्तर रेलवे की क्षेत्रीय रेल उपयोगकर्ता परामर्शदात्री समितियों को भंग कर दिया गया। वहीं अन्य जोन और मंडल में भी इसकी तैयारियां चल रही हैं। समिति में शामिल लोगों का नए सिरे से सत्यापन किया जा रहा है। पूर्वोत्तर रेलवे की क्षेत्रीय रेल उपयोगकर्ता परामर्शदात्री समिति गोरखपुर भी समय पूरा होने से पहले ही भंग हो गई। छत्तीस परिवारों के 310 लोगों ने ईसाइयत को त्याग, सनातन धर्म में की घर वापसी, सौंपी गई हनुमान चालीसा। देश में एक बड़ा बदलाव देखने को मिल रहा है। बदलाव ये कि वे हिंदू जो कभी किसी दबाव या लालच के वश में आकर किसी न किसी पंथ में चले गए थे, अब वापस सनातन धर्म में घर वापसी करने लगे हैं। इस क्रम में उत्तर प्रदेश के जौनपुर जिले में ईसाई बने 310 लोगों ने सनातन धर्म में वापसी की। घर वापसी वाले लोग बरसठी इलाके के सरसरा गांव के बताए जा रहे हैं। लोगों की हिंदू धर्म में घर वापसी के बरसठी ब्लॉक रेलवे स्टेशन के करीब आयोजित एक कार्यक्रम के दौरान 36 परिवारों के 310 लोगों ने एक साथ हिंदू धर्म को अपनाया। बद्र मस्जिद शिफ्ट करने का काम रुका, स्थानांतरण के लिए राम मंदिर ट्रस्ट से किया गया था एग्रीमेंट। लगातार विरोध के चलते अयोध्या के पांजी टोला में बद्र मस्जिद को शिफ्ट करने का काम रोक दिया गया है। रामपथ के किनारे स्थित इस मस्जिद को शिफ्ट करने के लिए बद्र मस्जिद के केयर टेकर रईस अहमद और राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय के बीच एग्रीमेंट हुआ था। पर अयोध्या के अंजुमन मुहाफिज मकाबिर मसाजिद कमेटी के महासचिव मोहम्मद आजम कादरी ने इसका विरोध किया। सीएम योगी पीएम मोदी की इस पसंदीदा योजना में फिसड्डी निकले UP के ये बारह जिले, गिरेगी गाज। प्रदेश सरकार द्वारा आयुष्मान कार्ड बनाने में पीछे चल रहे बारह जिलों को सख्त फटकार लगाई गई। दरअसल उत्तर प्रदेश में बारह जिले ऐसे हैं जो आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना का लाभ लाभार्थियों तक नहीं पहुंचा पाए। मुख्य सचिव दुर्गा शंकर मिश्र की ओर से ऐसे जिलों को सुधार के लिए चेतावनी दी गई है। पांच परसेंट ब्याज पर तीन लाख का लोन, बिना गारंटी वाली स्कीम पर अब सरकार ने उठाया ये बड़ा कदम। प्रधानमंत्री विश्वकर्मा योजना को लागू करने की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम उठाते हुए कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय ने इसके तहत प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू करने की घोषणा की। इस योजना का मकसद कारीगरों और शिल्पकारों को सशक्त बनाना है। राष्ट्रीय उद्यमिता और लघु व्यवसाय विकास संस्थान में 10 नवंबर 2023 तक ये प्रशिक्षण होगा। सीसीएसयू ने एमबीबीएस की कॉपी बदलने के खेल में दो कर्मचारियों को दी क्लीन चिट। मार्च 2018 में कथित रूप से एमबीबीएस की कॉपी बदलने के खेल में चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय ने दो कर्मचारियों को क्लीन चिट दी। इन दोनों कर्मचारियों के खिलाफ जांच समिति को कोई सबूत नहीं मिले। खुलासे के बाद ये दोनों कर्मचारी निलंबित चल रहे थे। पूरे प्रकरण में शासन स्तर से बनी एसआईटी को भी पांच साल में किसी ठोस नतीजे पर नहीं पहुंची। हालांकि एसआईटी ने तत्कालीन तीन अधिकारियों को काम में लापरवाही का दोषी माना था।
करीब चार लाख संविदा कर्मियों का मानदेय बढ़ाएगी राज्य सरकार। राज्य सरकार के विभिन्न कार्यालयों में संविदा पर नियोजित कर्मियों का मानदेय और पारिश्रमिक बढ़ेगा। राज्य सरकार ने संविदा पर नियोजित कर्मियों के मानदेय, पारिश्रमिक के निर्धारण और पुनरीक्षण का निर्णय लिया। इसके लिए विकास आयुक्त की अध्यक्षता में कमेटी गठित की गई है। कमेटी के सदस्य सचिव सभी संबंधित विभागों के प्रधान सचिव या सचिव होंगे। प्राथमिक शिक्षक भर्ती में बेरोजगारों के 290 करोड़ तीन माह में वापस करेंगे। परिषदीय प्राथमिक स्कूल्स में प्रशिक्षु शिक्षक भर्ती में दिसंबर 2012 को दोबारा आवेदन करने वाले बेरोजगारों के 290 करोड़ रुपए तीन महीने में वापस किए जाएंगे। निर्भय सिंह समेत 50 अन्य की याचिका में सुनवाई के दौरान बेसिक शिक्षा परिषद के सचिव प्रताप सिंह बघेल ने तीन महीने में पूरी फीस करने का हलफनामा हाईकोर्ट में दाखिल किया है।
तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।